दोस्तों नमस्कार हमारे चैनल पर आपका स्वागत है प्यारे दोस्तों यूपी बूर्ड की परिक्षा सामने है खास करके कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए परिक्षा 2023 में आने वाले संभावित बहुत बिकल्पी प्रस्णों को जो यंशियाटी के नए पैटन के आध जारी थे हैं जो 20 नमबर के प्रस्ण अब्जेक्टिव बहुएकल्पी टाइप के आएंगे उनको आपको OMR सीट पर भी भरना है तो आप उसको OMR सीट पर कैसे भरेंगे इसके लिए हमने आपको एक वीडियो में बताया है कि OMR सीट कैसे भरा जाएगा तो आप उन प्रस् को कैसे हल करेंगे आपको बहुत ही महत पूढ़ प्रस्ण इस वीडियो में आप लोगों देखेंगे कि बहुत ही महत पूण प्रस्ण है और ये 2023 में UP sulla की परीच्या में आने वाले बहुत ही सम्भावित प्रस्ण है 100 परसेंट आने वाले प्रस्ण है इसलिए दोस्तों इस इस वीडियो को ध्यान से पढ़ना, बिन्या स्किप किये, सारे प्रस्णों को हल करना और इन प्रस्णों को हल करने के बाद आपको MR सीट भी भरना है, पहले प्रस्ण में देख रहे हैं लिखे, कास साथ यंस, कास तीशंस, माइने साइन, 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 तीशं का मान क्या होगा तो आपको बिने हल की या आप नहीं इसको हल बता पाएंगे तो आप इसको इस तरह से रभ पर हल कर लेंगे तो चलिए देखिए जैसे कास साथ कास साथ का मान हम देखिए रख दिये एक बटा दू कास 30 का मानν हमने करण देम 3 बटा 2 रख दिये साइम 60 के मान करण देम 3 बटा 2 और स्वाण कितना होगा 0 बटा 4 0 बटा 4 का मान हो जाएगा 0 इस तरह से इसका अंसर क्या हो गया इसका अंसर सही अंसर हो गया ये आप ए पर इस तरह से टिक लगा देंगे इसके बाद दूसरा प्रसन देखिए दूसरा प्रसन है समीक रड़ एक्स स्क्वाइर बराबर यार एक्स मानिस 28 का हल होगा तो आपको इसका हल ग्याद करना है तो आप इसको हल कर लेंगे तो आप इसको हल करने के लिए रफ पर कहीं भी कर सकते हैं इस तरह से आप किसी रफ पर लिखे लिखा गया है एकस स्क्वाइर तो आप इसको इस तरह से लिखेंगे एकस स्क्वाइर यारा यक्स है तो यारा यक्स को जब बराबर के इधर लाएंगे तो माइनस यारा है यक्स हो जाएगा और यह देखिए हो जाएगा माइनस 28 हो गया अब इसको आप बराबर जिरू लिख देंगे तो इसको जब हल करेंगे इसका गुड़न खंड करेंगे तो आपको इसका गुड़न खंड करना है देखें यहाँ पर माइनेस है और जब इसको हम धर ले आएंगे बराबर क्ते प्लस हो जाएगा तो ए हो गया 28 28 का ऐसा गुड़न खंड करना है जोडने पर 17, 24, 28 27 और 4 यहाँ पर आप लिख देंगे एकस स्क्वाइर माइनेस साथ दहन 4 एकस प्लस 28 इसका गुड़न खंड करना पच्छी तरह से जानते हैं कि गुड़न खंड कैसे करना है तो जब इसको हल करेंगे तो एकस माइनेस 7 और एकस माइनेस 4 आएगा आप यहाँ पर इसमें लिख देंगे इस पर टिक लगा देंगे कि इसका सही विकल्प होगा 7 और 4 इसी तरह से आप तीसरे प्रस्ण को हल करेंगे तो देखिए तीसरा प्रस्ण 15 तक कि सम संख्याओं का समांतर माध्य क्या होगा अब दिखेजे इसका आपसं दिया गया है 6, 8, 10, 12 तो आप इसको कैसे हल करेंगे तो 1 से 15 तक पहले आप सम संख्याओं लिखेंगे तो आप रफपर इसको इस तरह कर लेंगे एक से 15 तक सम संख्याओं जैसे 2 देखिए दो हो गया 4 हो गया 6 हो गया 8 हो गया 10 हो गया 12 हो गया और 14 हो गया इतरह से समसंख्या हो गया समसंख्या का समंतर माध्य आपको निक्यालना है तो सब को जूड़ देंगे इस तरह से और बटे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 से भाग कर देंगे 4, 2, 6, 6, 12, 12, 12, 20, 20, 20, 30 30 और 12 42 42 और 14 हो गया हो जाएगा तो यहाँ पर क्या जाएगा इसका अंसर हो जाएगा कि इसका अंसर B सही है तो आप B पर इस तरह से टिक लगा देंगे इसके बाद देखिए चौथा प्रस्ण देखिए लिख्या गया है कि कास 18, साइन 72, कास 13 और साइन 77 का मान बताईए तो इस तरह का प्रस्ण होगा तो आपको इस तरह से लगाना है कास 18, फिर देखिए साइन 72 अंस है, तो साइन 72 अंस को आप लिख सकते हैं 90 मानेस 18 या कास को बदल सकते हैं, जिसको बदलना चाहें बदल देंगे ते हो जाएगा saign 18 ans बटे चुकि saign 90-улum तीटे बर 10 तीटे होता है ते भी हो जाएगा इसका उत्तर हो जाएगा अब दो पर आप इस तरह से इसको टिक लगा देंगे इसी तरह से हम पाच्वे प्लस्न को करेंगे देखिए पांचों प्रसना है कि यदी साइन टू ये बराबर टू साइन ये तो ये का मान क्या होगा अब आपको इसमें ये का मान बताना है तो ये का मान क्या होगा तो देखिए इसको भी आप हल करेंगे तो देखिए आप कैसे हल करेंगे इसको लिखेंगे कि साइन टू ए बराबर टू साइन ए एक तो आप इस तरह कर सकते हैं एक अस्थान पर आप कुछ इस तरह से मान रख करके करेंगे जैसे जीरो रख देंगे या कुछ करके लेकिन इसको देखिए आप इस तरह से हल करेंगे जैसे साइन टू यह साइन टू का आप लिख सकते हैं टू साइन ए का से बराबर होता है टू साइन ए दिया गए तो इस कितना हो जाएगा अब इसको हल कर देंगे कितना हो गया देखिए साइन से साइन कट गया टू से टू कट गया यहां पर आ गया कासे कासे ब्राबर एक तो कासे में एक एक पर कासे का मान कितना होता है आप जानते हैं कि कास अगर जीरू होगा तो इसका मान एक आता है तो कास जीरू पर एक होता इसलिए एक का मान कितना हो जाएगा एक का मान जीरू हो जाएगा इसलिए आपका आंसर सही हो गया कि सुन इसका आंसर है सुन पर आप टिक लगा देंगे इसी तरह से हम चटों अप्रस करेंगे यह दिश चब्विस एक सो उनहतर का यह सीव तेरह हो तो चब्विस और एक सो उनहतर का यह सीव क्या होगा तो इसके लिए आपको यह फार्मलों एक मालूम है कि LCM गुड़े यह सीव बराबर दोनों संख्याओं का गुड़न फल उसी से आप लिखेंगे ते हो जाएगा 26 गुड़े 179 में आप 13 से भाकल 13 दुनी 26 हो गया दो का गुड़े 921 अठारा और दो चब्वारा एक 13 दो एक 339 आ गया तो इसमें देखिए 339 है तो देख रहें 339 इसमें है तो आप इस 339 पर टिक कर देंगे और इसका आंसर हो जाएगा 329 इस तरह से इसका आंसर 339 हो गया इसी तरह से आप सभी प्रस्णों को जल्दी जल्दी देखिए 7 प्रस्ण बिंदू माइनस 3 और 4 की एकस आक्छसे दूरी बताएए तो देखिए इस तरह से इसमें लिखें गया 3, minus 3, 4 और 5, तो इसमें देखिए X X का अगर Y के सापेक्ष होगा तो ये दूरी 4 होगी तिसलिए इसका आंसर हो जाएगा 4 आप 4 पर इस तरह से टिक लगा देंगे अठमा देखिए, साई ने बराबर 1 बटा 2, तो का से का मान बताईए, इसको आप कैसे हल करेंगे तो आप इसको देखिए इस तरह से आपको बताना है कि इसमें कौन सा, तो इसको आप कैसे हल करेंगे, तो आप इस तरह इसको लिख सकते हैं जैसे आप लिख देंगे कि साइन A बराबर 1 बटा तो आप इस तरह से एक ट्रेंगल बना लेंगे ट्रेंगल में आप जानते हैं कि SIN थीटे बरावर होता है लंब बटा कड़ इसलिए एक लंब हो जाएगा कंड़ दो हो जाएगा और जब इसको हल करेंगे तो करड़ी में तीन इसका आधार आ जाएगा जब करड़ी में तीन आधार आ गया तो आप जानते हैं कि कास थीटे बरावर होता है आधार बटा कंड तो इसलिए आधार बटा कंड वने करड़ी में ती से ठीक लगा देंगे अगला प्रसन देखिए अगला प्रसन है कि यदि बिंदु माइनिस छह पाँच और माइनिस दो तीन को मिल आने वाले रेखा खंड का मध्धिबिंद इतना है तो एका मान बताईए इसको जिब आप हल करेंगे तो इसका आएंसर आजाएगा माइनिस चार आप इसको इस तरह से हल करेंगे मध्धिबिंदु का सूत्र आप जानते हैं कि मध्धिबिंदु का सूत्र होता है कि एकस वान प्लस एकस टू बटे दो वाई वन प्लस वाई टू बटे दो इस तरह से आप रखेंगे तो आपको मिल जाएगा कि इसका आनसर इसका हल करेंगे तो इसका अंसर माइनएस ओर है तो आप माइनएस ओर पर टिक कर देए इसके बाद चलते हैं हम दसों अपरस देषिए D program 107अची तरहा बदर जीरू के मूलें का योज़ होगा तो आपको क्या करना है सबसे पहले आप इनके मूलों को निकिया "- तो देखिए जब इसको हल करेंगे तो इसका हल हो जाएगा एक आजाएगा कि एक सबराबर चार हो जाएगा और एक आजाएगा तीन अब दोनों को कह रहा है कि दोनों के बितकरमों का इनके मूलों के बितकरमों का योग निक्यालना है इसमें तो बीतक्रम का योग कैसे निक्यालेंगे तो एक मूल चार है और एक मूल तीन है तो आप इसको इसका बीतक्रम लिखेंगे तो इसका बीतक्रम क्या हो जाएगा इसका बीतक्रम हो जाएगा एक बटा चार और एक बटा तीन एक बटा चार और एक बटा तीन को जब हल करें कितना आ जाएगा यह आ जाएगा चार तीन साथ आ जाएगा साथ बटे बारा तो इस तरह से इसका अंसर हो जाएगा साथ बटे बारा तीस तरह से इसका अंसर होगे साथ बटा बारा और इस पर आप इस तरह से टिक कर देंगे इसी तरह से हम अगले प्रस्ण को हल करेंगे देखिए अगला प्रस्ण इस तरह का है इगिरा हुआ चित्र में D E समांतर B E A E की माप आपको बताना है तो आप चित्र देख रहे हैं जब इनका अनुपात करेंगे तो हमें इसका आंसर मालूम हो जाएगा तो इसको हम इस तरह से हल करनेंगे लिखेंगे कि A,E बटा A,C और इसको लिख देंगे D,E बटा B,C तो A,E का मान देखिए A,E के अस्थान पर यक्स है तहां पर हम X लिख देंगे और A,C के अस्थान पर हो जाएगा X प्लस 3 हो जाएगा और D,E के अस्थान पर देखिए 3 है और इसके अस्थान पर देखिए 4 है तो हम पर 4 लिख देंगे अब इसको आप हल कर लेंगे तो देखिए हल करें क्या जाएगा यह हो जाएगा देखिए दो संख्याओं का योगफल 29 तथा उनका अंतर साथ है तो ये संख्याओं ज्यात कीजिए तो ये संख्याओं क्या होगी तो आप इसमें देख रहे हैं आप बिनहाल के भी इसको इस तरह कर सकते हैं जैसे आप चाहें तो देखिए 19 योगफल है और अंतर साथ है जि आंतर देखिए इसका 13 आ रहा है इसका 9 आ रहा है इसका 7 आ रहा है तिसलिए यही आपका आइंस्वर सही हो गया आप इसको टिक कर देंगे प्रत्थम 10 अभाज संख्याओं की माधिक्या क्या होगी तो सबसे पहले आप अभाज संख्याओं दो तीन पांच साथ यारह तेरह सतरह उनएस तेश और उनतिस अभाज संख्याओं के इसका माधिक्या निकलना है तो आप गिनिये देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस तो यहन बराबर हो जाएगा दस तो आपको देख रहे हैं यहन बटे दो ओंपद और यहन बटे दो धन एकोऊआ पद इस तरह से आपको जब भाल करेंगे तो देखिए आ जाएगा पांच और छठा पद था देखिए एक दो तीन च्राइर पांच और च्छैंट यार और तेरा है तो यार और तेरा को जोड़ देंगे तो आजएगा 24 24 में तो का भाग कर देंगा जाएगा 12 इसलिए संख्या हो जाए कितनी तो आप इसमें देखिए 12 इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा 12 अब आप बी पर इसको इस तरह से आप भी पर इसको टिक कर देंगे 14 प्रसंद देखिए 10 13 19 19 12 15 19 17 का भाग ज्याद कीजिए तो अब आपको इसमें बताना है कि किसका भाग इसमें भाग क्या होगा बार बार आने वाले संख्या उनाईस है तो आप देखिए 10 19 एक दो तीन तीन बार आया है तो बहलोक क्या हो जाएगा बहलोक में आप लेगेंगे 19 और 19 पर इस तरह से टिक कर देंगे यह आपका अंसर हो गया इसे एक ठोस को एक आकरिस से दूसरे आकरित में रूपांतरित करने पर नई आकरित का आयतन बढ़ेगा घटेगा पहले के समान होगा दोगन होगा तो देख रहे हैं एक ठोस के आयतन को दूसरे ठोस के आयतन में क्यों चेंज किया जा रहा है तिसलिए न तो बढ़ेगा और न तो घटेगा और न दोगन होगा क्या होगा वो पहले के समान होगा उसके आयतन मे कोई परिवर्टन नहीं होगा इसलिए आप इस पर टिक कर देंगे यह दि पांच दस पंदरा एकस बीस पांटिस चालिस का समानतर मात यह 21 हो तो एकस का मान बताईए तो इसको भी आप पांच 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 दस हो गया चार एक पांच पांच तीन आठ आठ दो दस दस एक यहरह यहरह एक बारह एकसो पचीस हो गया एकसो पचीस प्लस एकस बटे साथ हो गया और यहाँ पर देखिए काई से हो गया अभी इस तरह से आप एकस का मान निक्या लेंगे थे आजएगा 147 minus 125 तो X बरावरा जाएगा 147 में से 125 खटाएंगे देखिए आग यह 7 में 5 2 और 2 तो इस तरह से उसका अंसर कितना गया 147 में से 125 का आप मैनिस करेंगे तो 22 आ गया तो इसका अंसर आ जाएगा 22 तिसले आप इस पर टिक कर देंगे इस तरह से आपका अंसर आ गया 22 शत्राहों प्रस्ण इस प्रकार से है कि दो गोलों के आयतनों का अनपाद 64 अनपादे 27 है उनके वक्र फ्रिष्टी 6 फलों का अनपाद बताईए तो आप सबसे पहले उनके आयतनों का अनपाद लिखेंगे तो चुकि चार बटे तीन पाई आर क्यूब बटे चार बटे तीन पाई आर वन क्यूब यह बराबर हो गया 64 बटा 27 हो जाएगा तो देखिए पाई पाई सकट गया चार बटा तीन चार बटा तीन सकट गया आग याएगा आर अनपादे आर वन बराबर आ जाएगा 64 का घंबूल करेंगे 4 हो जाएगा और 27 का करेंगे 3, 4 अनपाते 3 हो गया अब आपको निक्यालना इनका आपको इनका प्रिष्टीज छेटफल आप चानते हैं कि प्रिष्टीज छेटफल 4 पाई यार स्कॉयर होता है तो यह हो जाएगा 4 चोग 16 और 9 हो जाएगा तो इस तरह से 16 और 9 हो जाएगा तो 16 और 9 पर आपको टिक कर दें इसका अंसर D सही हो गया D पर आप टिक कर देंगे प्रस नमबर 18 देखिए एक लंब ब्रिष्टी वेलन की तरिज्या 7 सेंटीमीटर तथा उर्धा धरुचाई 8 सेंटीमीटर है तो वेलन का वक्रप्रिष्ट होगा तो वेलन का आपको देख रहे हैं कि आपको वक्रप्रिष्ट निक्यालना है तो वक्रप्रिष्ट निक्यालने के लिए आप क्या करेंगे तो आप लिखेंगे कि 2 गुडे 22 बटा 7 ये हो गया 22 दुनो 44 44 में आपको 8 से गुड़ा करेंगे तब 8, 4, 32 हो गया और 8, 4, 32, 32, 33, 35, 352 विकल्प में आप देख रहे हैं एक में लिखे गया 3502 cm2 और एक में लिखे गया 532 cm2 तो आप देख रहे हैं कि आपका आंसर कम सा सही होगा इसलिए आपका आंसर सही हो गया 352 cm² प्रस नमबर 19 देखिए लिख्या गया है कि एक घं का आयतन 1331 cm है तो इस घं का संपोड प्रिष्ट ग्याद केजिए तो घं का संपोड प्रिष्ट निक्यालने के लिए सबसे पहले आपको घं की एक भुजा निक्यालना होगा तो घं की आप एक भुजा कैसे निक्यालेंगे चुकि आप जानते हैं घं का अगर आयतन मालूम रहे तो घं की भुजा निक्यालने के लिए हम उसके आयतन का घं मूल कर लेंगे तो इस तरह से हम 1331 का घं मूल करेंगे तो जब 1331 का घं मूल करेंगे तो आजाएगा यारा, अब हम यारा का, हमें कहरा है कि इसका संपूर्ण प्रिष्ट ग्यात करना है, तो आप जानते हैं कि संपूर्ण घन का संपूर्ण प्रिष्ट क्या होता है, घन का संपूर्ण प्रिष्ट होता है, 6 ए घाते 2, जहां पर यह भुजा है, तो आप लिख खाटेगे 6 गुड़े 11 गाते दो तो 6 गुड़े 11 का घात करेंगे 2 तो रहाजाएगा 121 121 में 6 गुड़ा करेंगे तो उसके चाहाएगा तो इस तरह कितना आगया आगए 726 अब आप बिकल्ब में देखिए 726 है कि नहीं है तो देख रहा है 726 है बिकल्ब में तो 726 बिकल्ब में है लेकिन अब आपको बहुत ध्यान देना इसमें देख रहे हैं, 726 के बिकल्प में, एक पर देखिए, घाते तीन लिख्या गया है, यहां देखिए, लिख्या गया है, 726 सेंटीमीटर घर लगा है, यहां लिख्या है, 726 सेंटीमीटर बर्ग, तो इसलिए इसमें से आपका कौन सा जवाब होगा, तो इसलिए आपका बर्ग बर्ग वाला ये छेट्चू की छेटफल है छेटफल के लिए बर्ग इसका क्या ही होता है इसलिए ये सही है ये सब गलत है इसके बाद हम आंतिम प्रस्ण करेंगे तो देखिए आंतिम प्रस्ण क्या है प्रस नंबर 20 देखिए 144 के अभाज गुड़न खंड में दोकी घात क आपको पहले क्या करना होगा आप 144 का गुड़न खंड कर लेंगे तो आप 144 का गुड़न खंड करने तो हो जाएगा दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े दो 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 चार बार आया है, तो आप इसको लेख सकते हैं, 2 घाते 4, तो आप से पूछा जा रहा है कि 2 की घात क्या होगी, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा अब देखिए दो की घाच चार आ रही है तो आप चार पर टिक मारेंगे तो चार आपका सही जबाब हुगा इस तरह से आप इस तरह से सही मर्क लगा देंगे और इसके बाद अब आप इन सभी प्रसनों को ओमार सीट में भर लेंगे आप अच्छी तरह से ओमार सीट को भरना समझ गए होंगे आप जानते होंगे कि ओमार सीट कैसे भरा जाता है क्योंकि इसके लिए हमने आप लोगों को एक वीडियो में बहुत है अच्छे धंग से बताया है कि ओमार सीट कैसे भरा जाता है अगर आप नहीं देखे हों तो आप उसको अवश्य देखिए जिससे आपको ओमार सीट भरने में कोई परसानी न हो तो इस तरह से सभी प्रसनों को आप हल करने के बाद सभी प्रसनों को करने के बाद आपको यह Maar Riit पर भर देना है तो दोस्तों आसा करता हूँ कि यह वीडियो आप लोग दोगों पसंद आई होगी अगर यह वीडियो आप लोग को पसंद आई हो तो हमारे इस ऐनल को सब्सक्राइब जरूर करना और हमारी वीडियो को लाइब जरूर करना अपने दोस्तों में शेयर करना मत भूलना और हमें कमेंट जरूर करना तैंक्यू बेरिमेश धन्यवाद